तो भाई YouTube पर आपको एक चीज का बहुत ही ज्यादा अभी के टाइम में भीड़ चल रहा है, वो है यूट्यूबर का। आज के टाइम में यूट्यूबर का कमी नहीं है, हर किसी से पूछो तो भाई क्या करते हो, तो भाई YouTube पर वीडियोज बनाते हैं। बहुत सारे लोगों का YouTube पर चैनल है, चाहे वो जॉब कर रहा है, चाहे वो मजदूरी कर रहा हो, चाहे वो पढ़ रहा है, चाहे वो खेल रहा है, हर किसी का आपको एक YouTube पर चैनल मिल जाएगा। पता है क्यों? कुछ फेक गुरु के कारण। फेक गुरु क्या बताते हैं कि भाई अभी के टाइम में देखो मैं चार साल पहले कैसा था और अभी मैं कैसा हूं। भाई चार साल पहले मैं साइकिल से चलता था और अभी मैं कार से चल रहा हूं। सही बात है यार, YouTube ये करवा सकता है, लेकिन कब? जब आप सही तरीका को पकड़ोगे तब। वो कैसे ग्रो हुए वो कोई नहीं बताता, वो क्या इंपॉर्टेंट है YouTube पर वो कोई नहीं बताता। YouTube पर बताते हैं कि आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर्स के लिए कौन सा ट्रिक है। कोई बड़े यूट्यूबर से पूछना तो एक हज़ार सब्सक्राइबर्स पूरा करने के लिए क्या वो कोई ट्रिक लगाया था?
नहीं।
चार हज़ार घंटे को पूरा करने के लिए क्या वो एप्लीकेशन के थ्रू चार हज़ार घंटे का watch time पूरा किया था?
नहीं।
क्या वो किसी वेबसाइट के थ्रू चार हज़ार घंटे का watch time पूरा किया था?
नहीं।
या कुछ पैसे देकर वो चार हज़ार घंटे का watch time खरीदा था?
नहीं।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
कोई बोलता है ये? कोई नहीं कर यार। लेकिन आपको बताते हैं कि भाई इस ट्रिक को यूज करके एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरा कर लो, चार हज़ार घंटे का watch time पूरा कर लो, चैनल को मोनेटाइज करवा लो और पैसा आएगा? घंटा कुछ नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा पैसा। तो भाई इनके वीडियोज को जो आप लोग देखते हो, देखना बंद करो। ये लोग ना आपको मूर्ख बना रहे हैं। सबसे पहले मैं बता रहा हूं, ये लोग जो है कुछ नहीं, आपको मूर्ख बना रहे हैं। आपको मूर्ख बना के अपने व्यूज छाप रहे हैं और व्यूज से ये लोग पैसा कमा रहे हैं और तब ये इतने बड़े-बड़े गाड़ियां और इतने बड़े-बड़े बिल्डिंग बना रहे हैं, दुकान खोल रहे हैं। समझ रहे हो? आपको सिर्फ मूर्ख बना के। जो सही तरीका है, जिस तरीका से इन्होंने ग्रो किया, क्या अभी YouTube पर इंपॉर्टेंट है, किस चीज को YouTube देखकर आपके वीडियो को वायरल करता है, ये अभी के टाइम में कोई नहीं बताता, कोई नहीं बताता। बस आपको ट्रिक बताते हैं, इस ट्रिक को यूज करो, फिर आपको बताएंगे, एक स्टोरी सुनाएंगे, किसी एक को ले, लेकर आएंगे, ब्रॉडकास्ट में बैठा देंगे बगल में और बोलेंगे कि भाई बताओ आपने कब स्टार्ट किया था, कितना पैसा कमाएगा, कितना क्या किया, मोटिवेट करेंगे। अरे भाई मोटिवेशन ठीक है, लेकिन जो रूल है वो तो बताओ, कैसे YouTube पर ग्रो करना है, कैसे आपको क्या करना है। मैंने भी चार साल से YouTube पर हूं, लेकिन चार सालों में मैंने कुछ ज्यादा कर नहीं पाया। YouTube से पैसा मैंने भी कमाया, चार साल का एक्सपीरियंस है। यहां पर देखो एक चैनल सोलह हजार के तकरीब सब्सक्राइबर मैंने इस चैनल पर किया। अभी के अभी के टाइम में ये डेड है। दूसरा चैनल ये देखो, अभी के टाइम में मैं इस पर काम करता हूं, लेकिन अभी के टाइम में इस पर काम करता हूं उतना ज्यादा व्यूज नहीं आता। मैंने बहुत सारे ऐसे ऐसे चैनल पर एक्सपेरिमेंट किया और चार सालों के एक्सपेरिमेंट में मुझे दो ही चीज पता चला YouTube पर। अगर दो चीज को आप सही कर लेते हो, दो चीज अगर आपके YouTube वीडियोज पर सही आ गया तो समझो कि आपका YouTube वीडियो वायरल है। वायरल होने से कोई नहीं रोकता, लेकिन दो चीज कब आएगी ये कोई नहीं जानता। दो चीजों कैसे आएगी ये कोई नहीं जानता और ना ही कोई बताता है।
इन सारे गुरुओं के चक्कर में पड़ोगे तो यही होगा। जैसे मैं अभी इतने सारे चैनल बनाकर भी कुछ ज्यादा नहीं कर पाया, वैसे तुम भी करोगे। एक दो साल के बाद क्या होगा, तुम भी इस तरीके से छोड़ दोगे। बहुत सारे यूट्यूब पर आते हैं, दस बीस पचास सौ वीडियोज डालते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं। पता है क्यों? बोलते हैं यार यूट्यूब पर व्यूज नहीं आ रहा। कैसे आएगा मेरे भाई, कैसे आएगा? फेक गुरुओं के चक्कर में पड़ोगे तो कैसे आएगा? नहीं आएगा, एक भी सब्सक्राइबर नहीं आएगा, ना ही एक भी एक बार भी watch time पूरा होगा, ना ही आपका चैनल मोनेटाइज होगा। कोई ट्रिक के चक्कर में पड़ोगे तो कोई भी बड़ा यूट्यूबर ट्रिक को यूज नहीं किया है, कोई भी यूट्यूबर ट्रिक को यूज नहीं करता, सही तरीके को पकड़ता है, सही क्लू उसको मिल जाता है, तभी वो जो है यूट्यूब पर वायरल होता है। चार साल के एक्सपीरियंस में मैंने दो, दो, दो से तीन चीज मैंने जो सीखा है वही मैं आपको आज की इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। और अगर आप उसको फॉलो करोगे तो आपको चार साल ये चीजें सीखने में नहीं लगेगी, आपको दस मिनट में ये चीजें सीख जाओगे। कैसे सीखना है इस वीडियो को पूरा देख के सीख जाओगे। तो भाई अपनी यूट्यूब वीडियोज पर व्यूज चाहिए, अपने चैनल को ग्रो करना है तो दो इंपॉर्टेंट सेटिंग है, पता है क्या? सबसे पहला है अपने वीडियो पर इंगेजमेंट। अगर आपके वीडियो पर अच्छा खासा इंगेजमेंट आ गया तो समझ लो कि यूट्यूब जो है आपके वीडियो को खुद बहुत लोगों के पास भेजेगा। दूसरा क्या है, क्लिकबेट थंबनेल। थंबनेल में आपको कुछ ऐसा लिखना है जिससे कि वो क्लिकबेट बन जाए, जिसके सामने जाए वो बंदा उस पर क्लिक करे तो वो भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपके वीडियोस पर बहुत ज्यादा लोग क्लिक कर रहे हैं तो भी यूट्यूब जो है आपके वीडियोस पर वो बहुत सारे लोगों के पास भेजता है। और दूसरा हो जाता है इंगेजमेंट, आपके वीडियो को लोग कितना देर तक देख रहे हैं। ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। दो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें अगर आपकी किसी भी यूट्यूब वीडियोज पर आ जाएगी तो उस वीडियोज में देखोगे कि ज्यादा से ज्यादा आपको व्यूज मिलेगी। अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है और जिस पर अच्छे खासे व्यूज आए हैं, उस वीडियोज पर जाके देखना, दो चीज आप चेक करना, आप अपने वीडियोज पर सीटीआर चेक करना और उसी वीडियोज पर आप जो है इंप्रेशन चेक करना। दो चीजों को अगर आप चेक करोगे तो दोनों में देखोगे कि भाई इंप्रेशन में भी आपका सीटीआर है वो भी हाई है और आपका इंगेजमेंट है वो भी हाई है, तभी आपको उस वीडियोज पर व्यूज मिले हैं। जिस वीडियो का सीटीआर कम हो जाता है, जिस वीडियोज पर आपको इमेज, आ, क्या बोलते हैं इंगेजमेंट कम हो जाता है, उस पर आपका व्यूज कम हो जाता है, उस पर आपका व्यूज नहीं जाता है। जिस वीडियो पर सीटीआर ज्यादा आएगा, इंगेजमेंट ज्यादा आएगा, उस पर यूट्यूब समझ जाता है कि भाई इस वीडियो में कुछ तो खास है जिससे कि ज्यादा से ज्यादा लोग क्लिक कर रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा देर तक देख रहे हैं। चाहे आप कितना भी दुनिया की बेस्ट अच्छे से अच्छे वीडियो बना लो, कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, अगर आपका सीटीआर सही नहीं आएगा, अगर आपका थंबनेल सही नहीं रहेगा, तो समझ लो कि उस वीडियो पर कुछ भी व्यूज नहीं आएगा। चाहे आप दुनिया के कितना भी खराब से खराब कंटेंट बना लो, कुछ भी दिखा लो, अगर लोग उसको ज्यादा देर तक देख रहे हैं, उस पर ज्यादा क्लिक कर रहे हैं, तो कितना भी खराब वीडियो, कितना भी घटिया वीडियो पर देखोगे कि ज्यादा से ज्यादा व्यूज आ रहा है, बहुत ही ज्यादा से ज्यादा व्यूज आ रहा है। मैंने कई सारे ऐसे शॉर्ट्स वीडियो को बताया है जिस पर कुछ नहीं है, मात्र दस से बीस सेकंड का वीडियो है, एक मिनट का वीडियो है और कुछ नहीं है यार, ना थंबनेल है, ना ही उसमें वॉइस है, रिकॉर्ड करके डाला हुआ है और उस पर करोड़ों में व्यूज गया। पता है क्यों? क्योंकि उसमें ऐसा चीज दिखाया गया है।
लोग उसको लास्ट तक देख रहे हैं। थंबनेल में कुछ ऐसा चीज आ गया है जिससे वो उस पर क्लिक कर रहे हैं और उसको लास्ट तक देख रहे हैं, उसकी वजह से जो है यूट्यूब उस वीडियो को उतना ज्यादा लोगों के पास भेज देता है। यह आपको यूट्यूब पर कोई गुरु नहीं बताएगा। दो चीजें मैंने बताया, सीटीआर और इंगेजमेंट, दो चीजें मैंने बताऊंगा। वीडियो के लास्ट में बताऊंगा आपको कि कैसे इसको ग्रो करना है। अभी मैं आपको तीन चार चीज ऐसे बताता हूं जिस पर कि आपको स्टार्टिंग से ही फोकस करना है। सबसे पहला चीज क्या है, तो सबसे पहला चीज है गाइज सेल्फ कॉन्फिडेंस। आपको एक सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ बोलना होगा। जो भी कैमरे के सामने बोलो, ऐसा बोलो कि भाई मेरे को ही बोल रहा है। कॉन्फिडेंस के साथ बोलना चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हाँ भाई आप एक किताब पढ़ रहे हो, आप एक बुक रीडिंग कर रहे हो। ऐसा करोगे यूट्यूब पर कभी ग्रो नहीं कर पाओगे, चाहे आपका शॉर्ट्स चैनल हो चाहे आपका लॉन्ग चैनल हो। अगर आप वॉइस ओवर भी करते हो तो आपको ऐसा वॉइस ओवर करना है, आपको डर डर के नहीं करना, आपको ऐसा वॉइस ओवर करना है कि भाई लगे कि नहीं जो भी, पीछे में जो बंदा बोल रहा है उसमें दम है। ये चीजें करोगे तभी आपका चैनल ग्रो होगा। दूसरा हो जाता है पेशेंस। जब भी आप यूट्यूब पर नए नए आओगे तो आपको ना ही थंबनेल बनाने आएगा, ना ही आपको वीडियो बनाने आएगा, ना ही आपको कैमरे के सामने बोलने आएगा, ना ही पीछे में बोलने आएगा, ना ही आपको एडिटिंग आएगा, ना ही आपको कंटेंट अच्छा बनाने आएगा, कुछ नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, धैर्य के साथ काम करना है। पहला वीडियो बनाओ, उसके बाद दूसरा वीडियो बनाओ, उसके बाद तीसरा वीडियो बनाओ। लेकिन पहला वीडियो अगर बनाने में आपको एक घंटे का समय लग रहा है तो आपको तीन घंटे तक सीखना है कि आपको वीडियो बनाना कैसे है, आपको एडिटिंग करना कैसे है, आपको थंबनेल बनाना कैसे है, आपको कंटेंट कैसे बोलना है। आप एक वीडियो को तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार रिकॉर्ड करो। अगर नहीं हो रहा तो ऐनक है ना, ऐनक जिसमें आप मुंह देखते हो, उसके सामने खड़ा होकर बोलो, आपको तब कॉन्फिडेंस आएगा। कैमरा के सामने चार पांच चीजें ऐसे ऐसे बनाओ, उसको डिलीट कर दो, फिर से रिकॉर्ड करो, फिर से डिलीट करो, फिर से रिकॉर्ड करो, फिर से डिलीट करो, और लास्ट में जो सबसे सही बने उसको आप यूट्यूब पर अपलोड करो, तब आप ग्रो करोगे। इस वीडियो को बनाने के बाद मैंने दो वीडियो को डिलीट किया है, अभी मैं तीसरा बना रहा हूं। अब पता नहीं इस वीडियो को रखूंगा कि नहीं रखूंगा, कोई नहीं जानता, मैं भी नहीं जानता हूं, क्योंकि मुझे अगर लगेगा कि नहीं भाई अच्छा नहीं बना है तो मैं इसको डिलीट करूंगा, फिर से मैं रिकॉर्ड करूंगा। तो ये चीजें करना पड़ेगा, धैर्य के साथ काम करना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा, और जो भी चीजें नहीं आ रही है उसको सीखना पड़ेगा। कोई जरूरी नहीं है कि बड़े यूट्यूबर का ही वीडियो देखकर सीखो, मनोज देव का ही वीडियो देखोगे तभी आपको सीखने को मिलेगा। अरे भाई छोटा यूट्यूबर भी बहुत अच्छा से बता सकता है आपको, जो चीजें वो नहीं बता सकता वो चीजों को वो बता सकता है। अभी मैं एक क्लू बताऊं, जो मनोज देव थंबनेल यूज करते हैं, जो भी थंबनेल यूज करते हैं वो कोई और बनाता है और वो कंप्यूटर से बनाया हुआ रहता है, लेकिन उसके जैसा लोग कॉपी कर रहे हैं और वो भी अपने फोन से कॉपी कर रहे हैं, अपने फोन से बना दे रहे हैं, तो उससे ज्यादा स्किल इसके पास आया। वो तो किसी और से बनवा रहा है ना, लेकिन यहां पर जो लोग बना रहे हैं अपने से खुद से, उससे ज्यादा इसके पास स्किल्स है। तो कोई जरूरी नहीं है कि बड़ा यूट्यूबर आपको अच्छी चीजें बता सकते हैं, नहीं, वो जो इस, वो जो एडिटिंग करवाता है ब्लॉग चैनल का या फिर टेक चैनल का, वो कोई और से करवा रहा है, वो कंप्यूटर से करवा रहा है, लेकिन उसी के जैसा लोग अपने मोबाइल फोन से कर रहे हैं, काइन मास्टर से कर रहे हैं, वीएन से कर रहे हैं, उससे ज्यादा स्किल्स है यहाँ पे।
लेकिन व्यूज क्यों ज्यादा आ रहा है? फैन है भाई, फूल बना रहा है आपको। अच्छे लोगों का वैल्यू थोड़े ना है। जो चीजें गलत बता रहा है, जो चीजें आपको बार बार एक ही चीज को रिपीट किए जा रहा है, 2022 में भी वही, 2023 में भी वही और 2024 में भी वही बताएगा, उसी को लोग देखेंगे। जो लोग नया बता रहे हैं, जो लोग सही चीज को बता रहे हैं, उसके वीडियोज पर व्यूज नहीं आएगा, उसका फैन नहीं है ना, उसके फॉलोअर्स नहीं, इसलिए। तो ये चीजों को आपको फॉलो करना है। सबसे पहला है सेल्फ कॉन्फिडेंस, दूसरा है पेशेंस, और थर्ड में आपको क्या करना है गाइस, थर्ड में आपको एडिटिंग स्किल सीखना है। और एडिटिंग एडिटिंग स्किल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अपने वीडियो में अगर आप एनिमेशन यूज करोगे, अपने वीडियो में कुछ कुछ स्क्रीनशॉट वगैरह, कुछ वीडियो क्लिप यूज करोगे, कुछ साउंड इफेक्ट डालोगे, कैसे आपको एनिमेशन डालो, ये सारी चीजों का आप यूज करके एक वीडियो बनाओगे, आपके वीडियो पर इंगेजमेंट बढ़ जाएगा। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि अगर आपके वीडियो पर इंगेजमेंट बढ़ेगा तो आपके वीडियो पर व्यूज बढ़ना ही बढ़ना है, डेफिनेटली बढ़ना है, समझ रहे हो। चौथा चीज है थंबनेल। थंबनेल आपको कैसे बनाना है, थंबनेल में कौन सा कलर करना है, कलर ग्रेडिंग कैसे करना है, कौन सा कलर लगाना है, कहां से आपको पीएनजी लोगो लेना है, कैसे आप अपने फोटो के इरेज कर सकते हो, बैकग्राउंड को इरेज कर सकते हो, कैसे आपको टेक्स्ट लिखना है, टेक्स्ट का डिजाइन कौन सा देना है, कौन सा फॉन्ट यूज करना है, कौन सा स्टाइल देना है, कौन कैसे आपको शैडो देना है, कैसे आपको स्ट्रोक देना है, कैसे आपको इम्बॉस ऑन करना है। बहुत सारे थंबनेल में भी चीजें होती है जिसको कि आपको फॉलो करना होता है, जिसको कि आपको सीखना पड़ता है, कौन सा कलर के साथ कौन सा कलर मैच होता है। ऐसा लोग बहुत करते हैं कि लाल लगा दिया, उसके बाद पीला लगा दिया, उसके बाद उजला लगा दिया, उसके बाद कलर बहुत घटिया लगता है। तो कलर ग्रेडिंग, कौन से कलर के साथ कौन सा कलर अच्छा लगता है, कौन से कलर पे कौन सा फॉन्ट अच्छा लगता है, कौन से फॉन्ट में कौन सा शैडो अच्छा लगता है, कौन सा स्ट्रोक अच्छा, अच्छा लगता है, इम्बोस को कैसे ऑन करना है, ये सारा चीजें आपको सीखना पड़ेगा। तो ये सब में आपको ध्यान देना है, ये सब स्किल्स आपको सीखना है, धीरे धीरे सीखते जाओ, धीरे धीरे इंप्लीमेंट करते जाओ, ठीक है, तभी आप यूट्यूब पर ग्रो कर पाओगे। पांचवा है गाइस, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, वो है एसईओ। एसईओ का मतलब होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। जब आपके वीडियो को लोग सर्च में सर्च करके देखेंगे, जब आपको वीडियो को लोग टाइप करके सर्च करेंगे और उसमें आपका पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तीसरा वीडियो आएगा, तब आपके वीडियो पर व्यूज बढ़ने लगेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगर लाइफ टाइम व्यूज चाहिए तो आप अपने वीडियो पर एसईओ करने आना चाहिए। लाइफ टाइम व्यूज चाहिए तब। अभी आप जो भी चीजें सर्च कर रहे हो, how to create your YouTube channel, कुछ लोगों का वीडियोज पर देखोगे उस पर मिलियंस में व्यूज रहते हैं। क्यों रहते हैं पता है क्यों रहते हैं? क्योंकि उन्होंने एसईओ अच्छे से किया, इसलिए उनका वीडियो पर सबसे फर्स्ट में रैंक कर रहा है। वो एसईओ अच्छा किए इसलिए उनका वीडियो फर्स्ट पे रैंक कर रहा है। आप एसईओ नहीं करोगे तो आपका 10 नंबर पे भी नहीं आएगा।
तो ये सारी चीजों को आपको फॉलो करना है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, वीडियो पर इंगेजमेंट चाहिए और थंबनेल चाहिए। ये दो चीजों को फॉलो करोगे तब आपके वीडियो पर व्यूज बढ़ेंगे। तो लास्ट में मैं एक ही चीज करना चाहूंगा, बड़े क्रिएटर का, बड़े यूट्यूबर्स का वीडियो देखना बंद करो, क्योंकि वो तो वीडियो दिखा के कुछ नहीं होने वाला। आप उनके वीडियो को देखोगे कुछ नहीं होने वाला, उनके वीडियो पर व्यूज बढ़ेंगे, वो पैसा कमाएंगे और आप घंटा कुछ नहीं कर पाओगे। ये चीजें मैं लास्ट में भी बोल रहा हूं। अगर आपको वीडियो पर व्यूज बढ़ाना है तो आपको स्किल सीखना पड़ेगा, चाहे वो आपको कहीं से भी मिलो, चाहे वो हमसे मिले, किसी और से मिले, किसी और से मिले, कोई मतलब नहीं, बस आपको स्किल आना चाहिए। और जो चीजें इंपॉर्टेंट होती है उस इंपॉर्टेंट चीजों को आपको सीखना होगा। कैसे आपको अपने वीडियो में इंगेजमेंट करना है, कैसे आप अपने वीडियो से किसी को इंगेज कर सकते हो, कैसे आपको सब्सक्राइबर बनाना है। कोई ट्रिक व्रिक नहीं होता यार, कोई ट्रिक व्रिक नहीं होता। अगर ट्रिक व्रिक होता तो सब लोग ये ट्रिक को यूज करके youtube पर वायरल हो जाते, सब लोग। चार चार घंटे का watch time करने का कोई ट्रिक नहीं होता। मैं एक चीज बोलना चाहूंगा, जो बंदा youtube पर पैसा कमाने आया है वो youtube का एक छोटा सा काम, 1000 सब्सक्राइबर, चार चार घंटे का watch time पूरा नहीं कर सकता, तो क्या वो घंटा youtube से पैसा कमा पाएगा? कुछ नहीं कमा पाएगा। एक छोटा सा चीज तो वो पूरा कर ही नहीं पाता, तो बड़ा चीज कैसे हासिल करेगा? मिलियंस में व्यूज कैसे ला पाएगा? मिलियंस में व्यूज आएगा तभी तो लाखों कमाएगा, लाखों कमाएगा तभी तो गाड़ियां आएगी, बंगला आएगा, ऐसे थोड़े ना आएगा। तो इस चीज को समझो, बड़े क्रिएटर का वीडियो देखना बंद करो और स्टॉप करो, और छो-, जिसका भी वीडियो आपके सामने आ रहा है उसके वीडियोज को देखो, सीखो, नॉलेज लो वहां से, और आप अपने पेशेंस को, आप अपने स्किल्स को, आप पेशेंस के साथ स्किल्स को बढ़ाओ और उस स्किल्स को अपने वीडियो में इंप्लीमेंट करो, जिससे कि आपके वीडियो पर इंगेजमेंट बढ़े। थंबनेल में भी क्लिक बेट बनाओ ताकि थंबनेल पे लोग आपका क्लिक करें। कोई जरूरी नहीं कि बड़े क्रिएटर ही आपको ये सारी चीजें बता सकते हैं, ये चीजें कोई भी बता सकता है, ये चीजें आप किसी से भी सीख सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, और जो लोग चैनल पे नए हो और आगे भी इस तरीके के वीडियोस देखना चाहते हो, सही चीजें देखना चाहते हो, कैसे आप अपने वीडियो में इंगेजमेंट बढ़ाना है, कैसे आपको थंबनेल क्लिकबेट थंबनेल बनाना है, कैसे आप अपने वीडियो में एसईओ कर सकते हो, ये सारे चीजें सीखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी ऑन कर देना, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय।